Ant-Man and the Wasp Gunter Mania का ट्रेलर आ चुका है तो शुरू करते हैं इसका Breakdown तो ट्रेलर के शुरात में हम देखते हैं कि सभी को पता चल चुका है कि Ant-Man अब Avengers की टीम का मेंबर है इसलिए वो बहुत ज़्यादा Famous भी हो चुका है लेगन कुछ लोग Ant-Man को Spider-Man से Confuse हो रहे हैं ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने Spider-Man No Way Home Movie में देखा कि Dr. Strange के Spell के वज़ज़ से सभी लोग Spider-Man के Identity भूल चुके थे वो Spider-Man के सूट का Color भी Rate था और Ant-Man के सूट का Color भी Rate है तो इसलिए कुछ लोग Confusion में सब बोले हैं और आगे हमने देखा कि Ant-Man सेलिब्रिटी बन चुका है इसलिए वो अपनी बैटी को बिल्कुल भी Time नहीं दे पा रहा है और साथ ही इससे पहले 5 साल Quantum Realm में रहने की वज़ज़ से उसने अपने बैटी को बिल्कुल भी Time नहीं दिया था तो इसी बीच Ant-Man की बैटी केसी लेंग ने एक ऐसी चीज़ बिना ली जिसकी वज़ज़ से मैंने पूरी Family Quantum Realm में ट्रेप हो जाती है और इस ट्रेलर में केंग का Variant भी दिखाया है और कहा जा रहा है कि ये केंग का Warrior Variant होगा और अब भी कुछ टाइम पहले इसका एक लिग ट्रेलर भी आया था जिसमें हमें मोडो नाम के विलेन को भी दिखाया था लेकिन इस ट्रेलर में उसको नहीं दिखाया है और इस मूवी के डिरेक्टर ने ये कंफर्म कर दिया है कि ये मूवी हायेस्ट मलब डेकेती पर होगी वो भी क्वेंटम ड्रियल में और शायद ऐसा हो सकता है कि गैंग और एंटमेन की बेटी को हिडनेप कर लेगा पदले में एंटमेन से किसी तरह की डेकेती करवाएगा और वो किस चीज की डेकेती होगी वो तो मूवी में ही पता चलेगा तो आपको मेरा ये ट्रेलर बेग्डाउन कैसा लगा कमेंट डाउन बिलो वीडियो को लेग और चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड थेंक्स पो रोचिंग